दोस्तों, जब भी Price Support की लेवल पे होता है तो आपको ये पता नहीं चलता कि ये जो प्राइस है तो सपोर्ट की लेवल को ब्रेक करेगा या तो उसकी रिस्पेक्ट करते हुए रिवर्सल होगा। वैसे ही अगर प्राइस रेजिस्टेंस की लेवल पे आता है तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो रेजिस्टेंस है तो प्राइस उसको ब्रेक करेगा या तो वहाँ से रिवर्सल हो जाएगा। और आज का ये खास वीडियो उसी के रिगार्डिंग है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे यहाँ से जो है तो आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि प्राइस जो है तो जो पर्टिकुलर वो जो आपका रेजिस्टेंस या तो सपोर्ट है तो उसको होल्ड करेगा या तो उसको ब्रेक करेगा, ताकि आप लॉन्ग जाना है या उस लेवल से शॉर्ट करना है इसके बारे में आप डिसीजन ले सकते हैं। So without wasting any time let's begin. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पावर कैंडल का एग्जांपल। ये पावर कैंडल होता क्या है, मान लो प्राइस ने क्या किया कि इस तरह से हायर हाई हायर लो करते हुए प्राइस जो है तो वो यहाँ पर क्लोज हो गया। अब नेक्स्ट टाइम जो है तो आपके लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस कौन सा होता है, आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा ये लेवल और उसके बाद में रेजिस्टेंस का काम करेगा ये वाला लेवल। तो अभी आपने क्या करना है, प्राइस पेशेंटली वेट करना है इस लेवल पर आने का। एक तो आपने इस लेवल पर ये जो रेजिस्टेंस है इसके लेवल पर प्राइस आने का या तो सपोर्ट की लेवल पे प्राइस आने का। उसके बाद में जो है तो आपको मैं बता देता हूँ पावर कैंडल होता क्या है। पावर कैंडल मतलब मान लो इस तरह से जो है तो सपोर्ट की ओर आते हुए जो कैंडल होती है उसको हम पावर कैंडल कहते हैं। यानी कि बड़ी बड़ी कैंडल जो है तो वो सपोर्ट की ओर आती हुई आपको दिखाई देगी। अब इसमें क्या है कि जब भी प्राइस जो है तो इस सपोर्ट की लेवल पे आएगा यहाँ पर, तो ये जब पावर कैंडल बनेंगी, बड़ी बड़ी कैंडल्स बनेगी, तो आपको जो बिगिनर ट्रेडर होते हैं उनको क्या लगता है कि प्राइस जो है तो इस लेवल को जो है तो वो ब्रेक करेगा, लेकिन वैसा नहीं होता है। आपके जानकारी के लिए बता देता हूँ, यहाँ पर जो है तो ये पावर कैंडल को देखकर बिगिनर ट्रेडर ऐसा सोचते हैं, लेकिन प्रोफेशनल का थिंकिंग जो होता है तो वो वैसा नहीं होता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ से जो है तो प्राइस जैसे जैसे यहाँ से नीचे आ रहा है तो इसका मतलब क्या है कि प्राइस जो है तो अब ये सपोर्ट की लेवल पे आते वक्त जो है तो इस वक्त यहाँ पर वो एग्जॉस्ट हो चुका है। यहाँ पर जो है तो आपने लॉन्ग यहाँ से जो है तो शॉर्ट एंट्री कभी भी नहीं लेना है, इस उम्मीद में कि प्राइस जो है तो यहाँ से जो है तो वो नीचे जाएगा इस तरह से, वैसा कभी नहीं होता है।
यहाँ पर जो है तो आपने शॉर्ट एंट्री करने के बजाय आपने क्या करना है कि यहाँ पर जो है तो ये प्राइस समझो मान लो इस लेवल को ब्रेक भी करता है तो आपने इमीडिएटली शॉर्ट नहीं जाना है, क्योंकि ये जो होता है तो ये फॉल्स ब्रेकआउट भी यहाँ पर हो सकता है। उसके लिए आपने क्या करना है, पेशेंटली वेट करना है प्राइस का, और प्राइस को जो है तो आपने इस लेवल से जो है तो ऊपर आने देना है अगर फॉल्स ब्रेकआउट भी होता है तो। उसके बाद में जो है तो आप क्या कर सकते हैं, आपको शॉर्ट जाने के बजाय आप जो है तो लॉन्ग एंट्री के बारे में इस लेवल पे जो है तो सोच सकते हैं। अब मैं आपको इसका जो एक प्रैक्टिकल एग्जांपल है वो मैं आपको यहाँ पर जो है तो वो बता देता हूँ। यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये बैंक निफ्टी का प्रैक्टिकल चार्ट है। यहाँ पर देखते हैं तो प्राइस ने क्या किया कि इस लेवल पे जो है तो ओपन होने के बाद में प्राइस क्या हुआ, वो नीचे गिर गया। अब आपके लिए जो है नेक्स्ट टाइम रेजिस्टेंस का लेवल कौन सा हो जाएगा, आपके लिए रेजिस्टेंस का लेवल हो जाएगा ये वाला। अब यहाँ पर अगर देखते हैं तो प्राइस जो है तो वो कैसा रिएक्ट कर रहा है, यानी कि आपको प्राइस को ध्यान में रखना है। यहाँ पे अगर देखेंगे ये हर एक कैंडल जो है इस लेवल पे तो वो किस तरह से बन रही है। यहाँ पर ये कैंडल देखेंगे, यहाँ पर ये कैंडल देखेंगे, यहाँ पर ये कैंडल है और यहाँ पर ये कैंडल है। तो जैसे जैसे प्राइस जो है तो रेजिस्टेंस की ओर आ रहा है तो उसका जो साइज है तो वो बड़ा होते जा रहा है। लेकिन जो बिगिनर ट्रेडर होते हैं तो वो इसी में जो है तो वो ट्रैप होते हैं और उनको लगता है कि यहाँ पर जो है तो इस कैंडल ने यहाँ से ब्रेकआउट दे दिया है तो वो हम लॉन्ग एंट्री कर लेंगे, और वो वैसा ही करते हैं। इस कैंडल को देखते हुए वो इस कैंडल के ऊपर यहाँ पर एंट्री कर लेते हैं, उनके स्टॉप लॉस इस कैंडल के नीचे होते हैं। प्राइस जो है तो थोड़ा ऊपर यहाँ से देखेंगे तो ये प्राइस थोड़ा ऊपर चला गया और यहाँ से जो है तो वो प्राइस यहाँ पर नीचे चला गया। अब यहाँ पर अगर देखेंगे आप, या अभी तक जो है तो यहाँ पर इतनी बड़ी जो कैंडल है, ये वाली कैंडल या तो ये वाली कैंडल यहाँ पर कहीं पे भी नहीं बनी है। ऐसा क्या हुआ कि ये जो कैंडल है तो वो इतनी बड़ी कैंडल यहाँ पर ही बनने लगी। तो इसका मतलब है कि जो जो रिटेल ट्रेडर होते हैं तो उनके स्टॉप लॉस इस लेवल पे होते हैं और उनके स्टॉप लॉस मतलब अपोजिट साइड इस एग्जांपल में सेल ऑर्डर होते हैं। तो जो बड़े प्लेयर होते हैं तो उनकी रिक्वायरमेंट जो होती है तो वो पाँच, दस या पचास, सौ, दो सौ इस तरह से नहीं होती है। उनकी रिक्वायरमेंट लाख, दस लाख, पचास लाख इस तरह से होती है। तो उनको जो है तो यहाँ पर जो रिटेल ट्रेडर के स्टॉप लॉस हिट करने के बाद में जो है तो उनकी जो क्वांटिटी है तो वो एग्जैक्ट प्राइस पे जो है विदाउट स्लिपेज उनकी जो प्राइस रिक्वायरमेंट है तो वो उनकी क्वांटिटी यहाँ पर जो है तो वो फुलफिल हो जाती है। तो ऐसे में आपने क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ से जो है तो वो लॉन्ग जाने के बारे में जो है तो आपने नहीं सोचना है। इंस्टेंटली आपने क्या करना है, प्राइस को रिवर्स आने देना है और यहाँ पर जो है तो आप शॉर्ट कर सकते हैं। इसी को ट्रैप Trading कहते हैं। एंड सेकंड एग्जांपल है जो वो मैं बताता हूँ आपको कि जब भी प्राइस जो है तो मान लो इस तरह से क्या हुआ कि हायर हाई हायर लो करते हुए जो है तो यहाँ पर वो क्लोज हो गया। तो उसके बाद में जो है तो आपके लिए अब सपोर्ट या तो रेजिस्टेंस का लेवल कौन सा होता है, ये जो होता है तो ये आपके लिए सपोर्ट हो गया यहाँ पर अगर देखते हैं इस तरह से, और ये जो है तो ये क्लोजिंग प्राइस आपके लिए मान लो रेजिस्टेंस हो गया। तो अभी आपने क्या करना है, पेशेंटली वेट करना है प्राइस का जो है तो इस लेवल पे आने का। तो आपको कैसे पता चलेगा कि प्राइस समझो मान लो इस लेवल पे या तो इस लेवल पे आने के बाद में भी इसको जो है तो रिस्पेक्ट करते हुए रिवर्सल होगा या तो ब्रेक हो जाएगा, तो ये मैं बता देता हूँ आपको। तो मान लो प्राइस यहाँ से जो है तो सपोर्ट लेके इस तरह से वो ऊपर चला गया, इस तरह से जो है तो वो ऊपर चला गया। तो आपने ध्यान में रखना है कि प्राइस जब भी रेजिस्टेंस की ओर बढ़ता जाएगा तो आपने जो है तो प्राइस का जो हायर हाई हायर लो होता है उसको थोड़ा ध्यान में रखना है। प्राइस अगर रेजिस्टेंस की ओर आ रहा है और यहाँ पर लोअर लो बनाते हुए ऊपर आ रहा है रेजिस्टेंस की ओर, तो आप जो है तो इसको आप रियल ब्रेकआउट समझ सकते हैं। और उसके बाद में अगर प्राइस जो है तो यहाँ से ब्रेक भी कर लेता है इस तरह से यहाँ पर लोअर लो बनाते हुए, तो आप जो है तो उसको यहाँ पर बेशक लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं। वैसा ही होता है जब सपोर्ट की लेवल पे प्राइस होता है तो वो कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ। मान लो प्राइस ने क्या किया कि यहाँ से ये आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये आपके लिए क्या हुआ, ये सपोर्ट का लेवल हो गया। तो अब जो है तो नेक्स्ट टाइम आपने क्या करना है, प्राइस जो है तो इस लेवल पे आने का पेशेंटली वेट करना है। उसके बाद में जो है तो प्राइस जैसे भी इस तरह से higher high higher low higher high higher low बनाते हुए इस लेवल पे आएगा, तो आपके लिए जो है तो आपने ये जो हायर हाई होता है, ये हायर हाई बनाते हुए अगर Price Support की ओर आ रहा है इस लेवल पे और प्राइस जो है तो फाइनली ब्रेक करता है, तो आप यहाँ पर शॉर्ट जाने के बारे में सोच सकते हैं। ये जो होता है तो ये रियल ब्रेकआउट होता है। अब मैं आपको इसके कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूँ। यहाँ पे अगर देखेंगे दोस्तों तो ये बैंक निफ्टी का प्रैक्टिकल चार्ट है, कब का, तेरह अक्टूबर दो हज़ार तेईस का। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपके लिए अब रेजिस्टेंस का लेवल कौन सा होता है, रेजिस्टेंस का लेवल जो हो तो वो होता है ये वाला, क्योंकि यहाँ से जो है तो वो प्राइस ने क्या किया है कि इस लेवल से प्राइस वो नीचे चला गया है। इसका मतलब है कि इस लेवल पे जो है तो वो सेलर एग्जिस्ट करते हैं। तो अब नेक्स्ट टाइम जब भी प्राइस इस लेवल पे आएगा तो वो रिटेल ट्रेडर क्या करेंगे, पहला प्राइस यहाँ से रिवर्स हुआ है करके वो यहाँ पर जो है तो शॉर्ट एंट्री करेंगे। लेकिन आपको अगर सही नॉलेज नहीं है तो आपको ये पता नहीं चलेगा कि ये जो लेवल है तो पहले इसने यहाँ पर जो है तो यहाँ से नीचे चला गया है। अब नेक्स्ट टाइम प्राइस इस लेवल पे आएगा तो इसकी क्या गारंटी है कि इस लेवल से जो है तो प्राइस दोबारा जो है तो नीचे चला जाएगा। तो यहाँ पे अगर देखते हैं तो जब रेजिस्टेंस की ओर प्राइस आ रहा है तो आपको यहाँ पर लोअर लो, लोअर लो और लोअर लो बनाते हुए प्राइस जो है तो वो क्या हो रहा है, ऊपर चले जा रहा है इस तरह से। तो उसके बाद में अगर देखते हैं तो यहाँ से प्राइस ने क्या किया, फाइनली इतना बड़ा कैंडल बना के यहाँ से प्राइस को ब्रेक कर दिया। अब आपके लिए ट्रेड अपॉर्चुनिटी कहाँ पर होती है, तो यहाँ पर जो है तो ये जिस ब्रेकआउट किया इस लेवल को तो उस कैंडल के ऊपर जो है तो आप यहाँ पर लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से जो है तो प्राइस जो है तो लोअर लो बनाते हुए रेजिस्टेंस की ओर गया है। And that's it guys in this video. ये तो मैंने दो तरीके बताए, लेकिन उसके अलावा बहुत से ऐसे ट्रैप होते हैं जिसमें आप ट्रैप हो जाते हैं और आपका जो हार्ड एंड Money है तो वो लूज करते हैं। Stock Market और Trading आपको जितना आसान लगता है उतना आसान नहीं है। ये सिर्फ आपको बाहर से आपको अच्छा लगता है कि लोग यहाँ पर प्रॉफिट बना रहे, आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहे, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। उनके लेवल तक जाने के लिए आपको Stock Market को और Trading को सीखना ज़रूरी है। यहाँ पर जो है तो आपको ये पूरा एक पैकेज है, आप अगर इसको सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के ऊपर बाकी के वीडियोज़ है उसे भी देख सकते हैं। या तो आप अगर बिना कुछ किए आपको अगर सिर्फ थाली में परोसा हुआ खाना चाहिए तो आप जो है तो मेरे कोर्स को भी ज्वाइन करने के बारे में सीख सोच सकते हैं, जिसमें मैं आपको pivot point, CPR, price action, lot sizing, risk management और मेरे हाई प्रोबेबिलिटी बारह पैटर्न और स्ट्रैटेजी देता हूँ। आप भी अगर इसे सीखने के लिए इंटरेस्टेड है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा नंबर और ईमेल आईडी दिया हुआ है, उसके ऊपर मुझे आप व्हाट्सअप या तो ईमेल करके कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.